नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, रूस और यूक्रेन के युद्ध ने पूरी दुनिया को दो धड़ों में बांट कर रख दिया है और भारत ही अकेला ऐसा देश है जो ना ही रूस के पाले में खड़ा है और ना ही अमेरिका के पाले में। लेकिन कल रात संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत को अमेरिका और रूस में से किसी एक को चुनना था और ऐसे में भारत ने किसी को नहीं चुना और भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में वोटिंग से परहेज कर दिया है और वोटिंग में परहेज करने वाला अकेला देश भारत ही नहीं है बल्कि चीन और यूएई भी थे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि रूस और यूक्रेन की जंग में कौन से देश रूस के साथ खड़े हैं और कौन से देश अमेरिका या यूक्रेन के साथ खड़े हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि रूस और यूक्रेन के बीच जंग करीब चार दिनों से चल रही है और पूरी दुनिया पर संकट गहरा गया है। और आलम यह है कि शीत युद्ध समाप्त होने के चालीस साल बाद एक बार फिर पूरा विश्व दो धड़ों में बढ़ गया है और ऐसे में कई देश रूस पर प्रतिबंध लगाने का भी ऐलान कर चुके हैं, क्योंकि उसने अलगाववादियों का समर्थन करते हुए यूक्रेन के दो राज्यों डोनेत्स्क और लुहांस्क को स्वतंत्र घोषित कर दिया था। और इन प्रतिबंधों से क्या असर पड़ेगा यह देखना अभी बाकी है, लेकिन रूस सिर्फ तेल और गैस सेक्टर में अहमियत नहीं रखता, बल्कि अन्य कमोडिटीज और मिनरल्स के मामले में भी रूस बड़ा खिलाड़ी है। और ऐसे में इन चीजों की आपूर्ति घटने और दामों में इजाफा होने का अनुमान भी लगाया जा रहा है। और संकट के इस दौर में हम आपको बता रहे हैं कि दुनिया के कौन-कौन से देश रूस और यूक्रेन के साथ हैं। वहीं इस मामले में भारत और पाकिस्तान का क्या रुख है। अगर रूस की बात करते हैं तो क्यूबा ऐसा देश है जो सबसे पहले रूस का समर्थन करेगा। दरअसल क्यूबा ने रूस के सीमावर्ती क्षेत्रों में नाटो के विस्तार को लेकर अमेरिका की कड़ी आलोचना की थी और वैश्विक शांति के लिए कूटनीतिक तरीके से इस मसले का हल निकालने पर विचार किया था। और इसके अलावा रूस को चीन का समर्थन तो जरूर मिलेगा और चीन पहले ही ऐलान कर चुका है कि नाटो यूक्रेन में मनमानी कर रहा है। और दरअसल पश्चिमी देशों ने जब चीन के विरोध में कदम उठाए थे तब रूस ने चीन का समर्थन किया था। और हकीकत यह है कि रूस और चीन दोनों ने ही सेना से लेकर अंतरिक्ष तक अलग-अलग क्षेत्रों में कई साझेदारियां कर रखी हैं। और इसके अलावा कभी सोवियत संघ का हिस्सा रहे आर्मेनिया, कजाकिस्तान और किर्गिस्तान और तजाकिस्तान और बेलारूस भी रूस का समर्थन ही करेंगे, क्योंकि उन्होंने छह देशों के सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन पर भी हस्ताक्षर किए हैं। और इसका मतलब यह है कि अगर रूस पर हमला होता है तो ये देश इसे खुद पर भी हमला मानेंगे। और इसके अलावा अजरबैजान भी रूस की मदद के लिए आगे आ सकता है। और अगर अब हम मिडिल ईस्ट का रुख करते हैं तो ईरान रूस का साथ दे सकता है। दरअसल न्यूक्लियर डील असफल होने के बाद से रूस लगातार ईरान को अपने पाले में लाने की कोशिश कर रहा था और इसके अलावा सीरिया से युद्ध के दौरान रूस ने ही ईरान को हथियार भी मुहैया कराए थे। वहीं युद्ध की स्थिति में उत्तरी कोरिया भी रूस का साथ दे सकता है। दरअसल उत्तरी कोरिया ने पेनिनसुला में जब मिसाइल लॉन्च की थी, उस वक्त अमेरिका ने उस पर प्रतिबंध लगाने का ऐलान किया था, तो रूस और चीन दोनों ने विरोध जताया था। वहीं पाकिस्तान भी रूस का समर्थन कर सकता है, क्योंकि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान इस वक्त रूस के दौरे से होकर आए हैं। और अब हम उन देशों के बारे में जानेंगे जो विश्व युद्ध के हालात बनने पर यूक्रेन का साथ दे सकते हैं। और ऐसी स्थिति में नाटो में शामिल यूरोपियन देश Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherland, Norway, पुर्तगाल, ब्रिटेन और अमेरिका पूरी तरह यूक्रेन का समर्थन करेंगे और इनमें अमेरिका और ब्रिटेन यूक्रेन के सबसे बड़े समर्थक साबित हो सकते हैं। जर्मनी और फ्रांस ने हाल ही में मास्को का दौरा करके विवाद शांत करने की कोशिश की थी, लेकिन रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने जब यूक्रेन के दो राज्यों को स्वतंत्र घोषित किया और वहां सेना भेजने का ऐलान किया, तब जर्मनी ने नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन की इजाजत को रोक दिया। वहीं अन्य पश्चिमी देशों ने प्रतिबंध लगा दिए और इसके अलावा जापान, दक्षिण कोरिया, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा भी यूक्रेन का समर्थन कर रहे हैं। अब हम उन देशों के बारे में बात करेंगे जो रूस और यूक्रेन संकट पर न्यूट्रल की भूमिका निभा सकते हैं और इस मसले पर भारत अकेला ऐसा देश है जिसने न्यूट्रल रुख अपना रखा है। दरअसल अमेरिका और रूस दोनों देशों से भारत के रिश्ते काफी अच्छे हैं और भारत की जीडीपी का 40 फीसदी हिस्सा फॉरेन ट्रेड से आता है और 1990 के दौर में यह आंकड़ा करीब 15 फीसदी था और भारत का अधिकतर कारोबार अमेरिका और उसके सहयोगी देश पश्चिमी देशों के अलावा मिडिल ईस्ट से होता है और भारत हर साल पश्चिमी देशों से करीब 350 से 400 बिलियन डॉलर का कारोबार करता है। वहीं रूस और भारत के बीच भी 10 से 12 बिलियन डॉलर का कारोबार होता है। वहीं अमेरिका और रूस दोनों से भारत के रिश्ते काफी अच्छे हैं और ऐसे समय में भारत किसी एक का सपोर्ट करके अपने रिश्तों को खराब नहीं करना चाहता। अब आप लोगों का क्या कहना है कमेंट में जरूर बताएं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।